Hi students, English learning hut के यूट्यूब चैनल के इस सेशन में आपका स्वागत है। आज की हमारी poem My Mother at Sixty Six जो Kamla Das द्वारा लिखी गई है का सेंट्रल आइडिया है। Let's start. First of all we will write down My Mother at Sixty Six poem is written by Kamla Das. सबसे पहले हम ये लिखेंगे My Mother at Sixty Six poem Kamla Das द्वारा लिखी गई है। The poem shows the fear of losing her mother of the poetess. ये कविता कवित्री Kamla Das के डर को दर्शाती है जो वो महसूस करती है अपनी मदर के खो जाने के लिए। Throughout the poem she has pictured what emotions a daughter feels when she bids farewell to her mother. कविता में कवित्री ने एक लड़की की भावनाओं को दर्शाया है जब वो अपनी मदर के साथ बिछड़ने पर महसूस करती है। She feel sad for her mother. वो अपनी माँ के लिए अफसोस जताती है and is not able to express her grief, परंतु अपने दुख को व्यक्त करने के लिए समक्ष नहीं है। It also depicts the helplessness and aspirations of the young generation. इस कविता में कवित्री ने नई जनरेशन की समस्याएं और इच्छाओं को बहुत खूब व्यक्त किया है। The poem portrays the different stages of life and how everybody grows old and faces various situations that life throws at them. इस कविता में ज़िंदगी की डिफरेंट स्टेजेस को बहुत अच्छे से व्यक्त किया गया है और बताया गया है कि ज़िंदगी में प्रत्येक व्यक्ति बूढ़ा होता है और कैसे कैसे वो ज़िंदगी में मिलने वाली अनेक प्रकार की सिचुएशंस को हैंडल करता है। In the end of the poem the poetess shows that life always overcomes the negativity of thoughts. कविता के एंड में कवित्री ये दर्शाती है कि ज़िंदगी में जो नकारात्मक विचार होते हैं वो ज़िंदगी जीत लेती है। When the poetess hiding her tears cheers see you soon amma. जब जे कवित्री अपने आंसू छुपाते हुए अपनी मदर को विश करती है दोबारा मिलने के लिए, सी यू सून अम्मा कहकर पुकारती है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये हमारी पोइम The mother at sixty six का सेंट्रल आइडिया है, जिसमें कवित्री Kamla Das ने बहुत अच्छे से अपनी मदर से बिछड़ने का दुख व्यक्त किया है और साथ ही ये दर्शाया है कि ज़िंदगी में सैडनेस के साथ साथ बहुत कुछ पॉजिटिव भी है और ये लाइफ ऐसे ही चलती रहती है। आशा करता हूँ आपको ये सेंट्रल आइडिया अच्छा लगा हुआ होगा। Thank you.